Guys welcome back to my new blog कैसे हैं आप लोग? मैं होप करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ pedicure at home जिससे आप आसानी से अपने से आप घर बैठे अपने पैरों को साफ़ कर सकते हैं और खूबसूरत बना सकते हैं। जो आपकी डेड स्किन है, वो आराम से आप निकाल सकते हैं। घर बैठे आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। पार्लर तो बिल्कुल जाने की ज़रूरत नहीं है और ना ज़्यादा पैसे वेस्ट करने की ज़रूरत है। सो, मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत अच्छी वीडियो जिससे आपको बहुत हेल्प होगी और आप घर बैठे अपने पैरों को साफ़ कर सकते हैं। वो भी घर की चीज़ों से आप अपने पैरों की गंदगी निकाल सकते हैं जिसे हम डेड स्किन कहते हैं। सो, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस ये देखिए मेरे पैर कितने ज़्यादा बेकार हो रहे हैं, कितनी ज़्यादा डस्ट है इन पैरों में और बहुत ज़्यादा ब्लैक हो गए हैं मेरे पैर। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और अपने पैरों को क्लीन करते हैं। सबसे पहले मैं अपने जो ये नेल पेंट है इसको रिमूव कर रही हूँ। तो मैंने ले लिया है नेल पेंट रिमूवर और ये मैं कॉटन से अपनी नेल पेंट को रिमूव कर रही हूँ। ये देखिए मैं हल्के हल्के हाथ से अपने जो नेल पेंट है वो सारी रिमूव कर लूँगी। फिर उसके बाद हम अपने नेल्स को अच्छे से क्लीन कर लेंगे। फिर आगे का प्रोसेस हम फिर स्टार्ट करेंगे। पहले हम नेल पेंट कर लेते हैं अपनी अच्छे से रिमूव, ताकि हम पेडीक्योर अच्छे से कर पाएँ। सो ये वाले पैर की नेल पेंट कर ली है मैंने रिमूव, ये हो चुकी है नेल पेंट रिमूव। चलिए सेकंड वाले पैर की जो नेल पेंट है वो करते हैं रिमूव, फिर अपना पेडीक्योर स्टार्ट करेंगे। सो मैंने कर लिया दोनों पैर की नेल पेंट रिमूव। चलिए सेकंड स्टेप स्टार्ट करते हैं। सो गाइस ये मैंने ले लिया है एक टब, उसमें डाल लिया है बॉयल वाटर। जितना आपका जो पैर है वो भीग जाए उसमें उतना आप पानी ले लीजिए।
डाल दो।
फिर इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लीजिए, जिससे कि आपकी जो की डेड स्किन होगी वो उससे क्लीन हो जाएगी।
जो आपके
नेक्स्ट हम डालेंगे शैम्पू। कोई भी शैम्पू आप यूज़ कर सकते हैं। मैंने लिया है डव का शैम्पू क्योंकि मैं यही यूज़ करती हूँ। सो मैंने एक शैम्पू इसके अंदर ऐड कर लिया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे शैम्पू को पानी में। अभी पानी थोड़ा सा गर्म है तो इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाएँगे। ये पानी कम है आपके पैरों के लिए। उसके बाद हम डालेंगे इसमें जो आपके उसमें ब्लीच में निकलता है एक्टिवेटर, उसको डाल देंगे आप पानी में थोड़ा सा।
मैं तो बोल दूँगी।
उससे जो आपके पैरों की गंदगी होगी, डेड स्किन होगी, वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी और आपके जो पैर हैं वो अच्छे से चमक जाएँगे और बहुत सुंदर हो जाएँगे।
इसे मिला दी। शैम्पू मिला लो अच्छे से। ये पड़ा शैम्पू देखो।
ये मैंने सब मिला दिया अच्छे से, शैम्पू और नमक और एक्टिवेटर।
मिला।
ये मैंने सब मिला दिया है अच्छे से।
थोड़ा सा पानी डालना पड़ेगा।
अब इसमें थोड़ा सा गर्म पानी और ऐड करेंगे क्योंकि ये पानी कम है। फिर मैं अपने मैंने डाल दिए अपने पैर इसके अंदर और देखिए, ये देखिए झाग बन गए हैं पानी के अंदर।
पैर ना डुबोऊँगी अपने। मैं भी
और ये मैं अच्छे से इसको क्लीन करूँगी पैरों को अपने एक ब्रश की हेल्प से।
थोड़ा टब
जो आपका बेकार सा कोई ब्रश पड़ा हो, आप उस ब्रश की हेल्प से अपने पैरों को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। सो ये होममेड रेमेडी है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगी। वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, बिल्कुल भी स्किप ना करें ताकि आप भी अच्छे से घर पे पेडीक्योर कर सकें, आपके नेल्स को अच्छे से क्लीन करें, जो भी गंदगी होगी सब निकल जाएगी, रिमूव हो जाएगी। और ध्यान रहे कि आपका जो वाटर है वो बॉईल होना चाहिए, ना ज़्यादा तेज़ होना चाहिए, ना ज़्यादा ठंडा होना चाहिए। ये देखिए मैं कितने अच्छे से इसको ब्रश से अच्छे से क्लीन कर रही हूँ, पूरी जो गंदगी है सब ख़त्म हो जाएगी, चली जाएगी। फिर आपको रिज़ल्ट दिखेगा वीडियो के एंड में। और वीडियो के एंड में आपको अगर रिज़ल्ट देखना है तो वीडियो पूरी देखना बिल्कुल ना भूलें। ये देखिए गाइस, मैं कितने अच्छे से इसको रिमूव कर रही हूँ अपनी डेड स्किन को, क्योंकि बहुत ज़्यादा बेकार हो गए हैं मेरे पैर। मैं अपनी केयर नहीं कर पा रही थी अपने बच्चों की वजह से। सो मैंने आज अपने पैरों को लिया और मैंने सोचा आज इसको मैं क्लीन करके ही छोड़ूंगी। तो ये मैं कितने अच्छे से क्लीन कर रही हूँ अपने पैर।
वॉकर बैठा दो इसे।
और पार्लर जाने का इतना टाइम नहीं होता है कि मैं जाके अपना पेडीक्योर करवाऊँ। सो ये होममेड रेमेडी आपके काम आएगी, आप भी अच्छे से घर बैठे इसको पैरों को क्लीन कर सकते हैं। चलिए आपको रिज़ल्ट दिखाते हैं थोड़ी देर में। सो गाइस, कम से कम पाँच से दस मिनट तक आप उसको, आपको अच्छे से अपने ब्रश की हेल्प से अपने पैरों को क्लीन करना है और 10 से 15 मिनट तक आपको इसको ऐसे ही डिप करके रखना है पैरों को, ताकि सारी गंदगी आपकी पानी में रह जाए और आपके पैर जो है पूरा क्लीन हो जाए।
किससे? तौलिए से हाँ।
मेरे जो पैरों की गंदगी है वो निकलना स्टार्ट हो गई है। मुझे थोड़ी थोड़ी जलन मचनी शुरू हुई थी स्टार्टिंग में, बट अब नहीं हो रही है इतनी।
हम्म। नींबू होता तो ज़्यादा अच्छा। ओके शहद डालेंगे। दो ही चीज़ डाली मैंने।
और देखिए पानी के अंदर अगर आप देख सकते हैं तो कितनी सारी गंदगी निकल चुकी है।
नींबू ही तो नहीं है।
और मैं इसको अपने हैंड से साफ़ कर रही हूँ ताकि अच्छे से साफ़ हो जाए अपने फिंगर की हेल्प से।
हम्म।
सो गाइज़, ये हमारा सेकंड स्टेप भी होने वाला है ख़त्म और ये मेरे अच्छे से पैरों को रगड़ लिया है। अब टाइम हो गया है ख़त्म। चलिए पैरों को अच्छे से साफ़ करके अब निकालते हैं। ये मैंने निकाली है अपने पैर और ये मैं टॉवल से, साफ़ टॉवल से अपने पैरों को कर रही हूँ साफ़। साफ़ करने के बाद कोई भी अच्छा कंपनी का लगाएंगे हम बॉडी लोशन या मॉइस्चराइज़र। मैंने लिया है अपने घर पे जो मैं यूज़ करती हूँ बॉडी लोशन, वो मैंने लिया है जॉय का बॉडी लोशन। ये मैं लगा रही हूँ अपने पैरों पे।
सो गाइज़ एक बात ध्यान रखना है कि जब भी आप बॉडी लोशन लगाएँ, कम से कम पाँच मिनट तक अपने पैरों पे अच्छे से मसाज करें, ताकि आपके जो पैर हैं वो खुरखुरे से ना रहें और अच्छे से मॉइस्चराइज रहें। सो, इसको मैंने बहुत अच्छे से लगा के और अच्छे से मसाज की है। ये देखिए मैं अब भी मसाज कर रही हूँ। कम से कम पाँच या दस मिनट तक आपको ऐसी मसाज करनी है। फिर आप फोर्थ स्टेप करेंगे जो कि है नेल पेंट का। और मैं लगा रही हूँ अपनी फेवरेट ब्लू नेल पेंट जो कि मुझे बहुत पसंद है। ये लगा रही हूँ मैं ब्लू कलर की नेल पेंट। नेल पेंट लगाने के बाद आपको जो आपको पहनना है पायल वगैरह आप पहन सकते हैं। ये हमारे सारे स्टेप हो गए हैं फिनिश और हमारा पेडीक्योर हो गया है कंप्लीट। आपको हमारा पेडीक्योर कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल हो तो शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। इतने आसान तरीके से आपको घर बैठे पेडीक्योर नहीं मिलेगा और कम प्राइस में आपको सब चीज़ें आपके घर में ही अवेलेबल होंगी, इसलिए आप इसको घर बैठे आसानी से यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका है आपके जो डेड स्किन है उसको निकालने के लिए। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करें ताकि आप भी अपना टाइम और मनी बचा सकें। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलिए bye bye, thank you for watching.